राधे राधे मित्रों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel NANY'S BHAKTI SAGAR में। तो आज की इस वीडियो में मित्रों मैं आपको सुनाने वाली हूँ सातों वारों की कहानी, जैसे सोमवार, मंगलवार, बुधवार। इन सातों वारों पर यानी सेवन डेज पर सातों दिनों में मैं हमारे सनातन धर्म के सभी देवी देवताओं की कथाएं आपको सुनाने वाली हूँ। तो चलिए मित्रों, कथाएं शुरू करते हैं। इतवार की कहानी। एक बुढ़िया थी, इतवार के व्रत करती थी। उसके गोबर का नेम था, गोबर से चूल्हा लेप के तब रोटी बना के खाती थी। पड़ोसन के गऊ थी, उसके यहाँ से गोबर लाती थी, तब अपना चूल्हा लेपती थी। एक दिन पड़ोसन ने गऊ अंदर बांध ली। बुढ़िया को ना गोबर मिला, ना करा और ना खाया, भूखी पड़ी रही बेचारी। सपने में श्री सूर्यनारायण दिखे, बोले बुढ़िया भूखी क्यों पड़ी है? बुढ़िया बोली मुझे गोबर का नेम है, चूल्हा गोबर से लीप के रोटी बनाऊं हूँ, ना गोबर मिला, ना लीपा, ना खाया। सूर्यनारायण बोले बाहर निकल के देख, तेरे गोरी गाय और गोरी गाय का बछड़ा बंधा है। गाय ने एक लड़ी सोने की करी, एक गोबर की कर दी। सोने की तो पड़ोसन ले गई और गोबर की बेचारी बुढ़िया अंदर ले आई। लीप पोत के खा ले, रोज ऐसे ही करे। भगवान ने सोचा मैंने बुढ़िया को धन दिया, बुढ़िया लेना ना आए। अब सूरज भगवान ने आंधी मेघ बरसा दिया। बुढ़िया ने गऊ अंदर बांध ली, सोने की लड़ी घर में रख ली, गोबर से चूल्हा लीप के रोटी बना ली और खा ली। पड़ोसन को गुस्सा आया, उसने राजा से शिकायत की कि बुढ़िया की गऊ तो सोना हगती है, ऐसी गऊ तो राजा महाराजाओं के पास होनी चाहिए। राजा ने भेजकर गऊ मंगा ली। राजा बोला गलीचे बिछा दो, गऊ सोना हगेगी। गऊ ने सारा गोबर से भर दिया। राजा ने बुढ़िया को बुलाया। राजा बोला तेरे घर तो सोना हगे, हमारे गोबर से भर दिया, ऐसा कैसे? बोली महाराज मेरे गोबर का नेम है, मैं गोबर से लीप कर बनाकर खाती हूँ। एक दिन मुझे गोबर नहीं मिला, भूखी पड़ी रही, सो गई। सपने में सूर्यनारायण दिखे, उन्होंने कहा बुढ़िया भूखी क्यों पड़ी है? मैंने कही मेरा बेटा गोबर का नेम है, आज गोबर नहीं मिला। उन्होंने कहा बाहर जाकर देख। मैंने जाकर देखा गऊ का बछड़ा बंधा हुआ था। जब एक सोने की करे एक गोबर की, पड़ोसन सोने की ले जावे, गोबर की मैं अंदर ले आऊं। एक दिन आंधी मेघ बरसा, मैं गऊ अंदर बांध लाई। जब देखा कि एक सोने की लड़ी और एक गोबर की पोथी। पड़ोसन को उस दिन सोना नहीं मिला तो आपसे चुगली कर दी, मुझे तो सूर्य नारायण ने दी थी। अब राजा ने बुढ़िया को गऊ भी दी और धन भी दिया, पड़ोसन को दंड दिया। जैसे बुढ़िया को आई वैसे सबको आई हो। बोलो सूर्य नारायण भगवान की जय। सोमवार की कहानी। महादेव जी कैलाश पर्वत पर जा रहे थे। पार्वती जी बोली मैं भी चलूंगी। महादेव जी बोले पार्वती जी तुम मत चलो, तुम्हें भूख प्यास लगेगी। बोली महाराज मैं भी चलूंगी। रास्ते में बोली महाराज मुझे तो भूख लगी है, मैंने तो खीर खांड के भोजन चाहिए। महादेव जी बोले मैंने तो यही कही थी मत चलो। एक साहूकार के घर आ गए। साहूकार ने बोली महाराज क्या चाहिए? महादेव जी बोले हमारी पार्वती जी को खीर खांड के भोजन चाहिए। वो बोली चल दिए हैं दोनों मोड़ा मोड़ी, दोनों को खीर खांड के भोजन चाहिए, खीर खांड खानी है तो अपने घर में क्यों नहीं रहते?
आगे चल दिए। एक बुढ़िया मिली, बोली आओ महाराज बैठो। महादेव जी बोले पार्वती को खीर खांड के भोजन चाहिए। बुढ़िया लोटा लेके चल दी। महादेव जी बोले बुढ़िया कहाँ चली? बोली दूध चावल खांड लेने के लिए जा रही हूँ। महादेव जी बोले घर में देख। देखा तो दूध के टोकरे भरे हैं, चावल की परात भरी है, खांड की बोरी धरी है, टोकना भर के खीर बना ली। महादेव और पार्वती खूब जी में। बुढ़िया बोली अब इसका क्या करूं, मेरे तो कोई भी नहीं है। महादेव जी बोले आंख मीच। आंख मीच ली। आंख खोलकर देखे तो खूब परिवार हो रहा है। अब बोली महाराज कहाँ रखूं? महादेव जी ने झोपड़ी को लात मारी, महल हो गया। अब खीर कटोरे भर भर के बांटने लगी। तब वह साहूकारनी बुढ़िया के घर गई। बोली तेरे इतनी खीर कहाँ से आई? बोली हमारे यहाँ तो महादेव और पार्वती आए थे जीमने। साहूकारनी बोली मेरा तो सारा धन तेरे गिर गए, मेरे तो कुछ भी ना बचा। अब वो भागी चली गई। मोड़ा मोड़ी ठहरियो। बोली मेरा धन उसके क्यों दे दिया? महादेव बोले तूने तो ना कर दी तो तेरे ना ही हो गया, उसने हाँ कर दी तो उसके हाँ हो गया। मैंने तो वो ना उठाया ना डाला, पकड़ के खड़ी हो गई। महाराज मुझे कुछ दो, महाराज मुझे कुछ दो। बोले तेरी घिलड़ी में घी रहेगा, तेलड़ी में तेल रहेगा, काम तेरा रुकेगा नहीं, धन तेरे जुड़ेगा नहीं। जैसी बुढ़िया की आई सबको आई हो, कहते सुनते हुंकारा भरते को। मंगलवार की कहानी। हनुमान जी के मंदिर में एक साहूकारनी रोज जाया करती थी। चूरमा की पिंडी और एक रोटी ले जाती, कहती कांधे सोटो लाल लंगोटो, हनुमान जी खायो चूरमे और रोटो। मैंने तुम्हें दिया जवानी में और तुम मुझे देना बुढ़ापे में। पूजा करने के बाद साहूकारनी आई। बहू बोली सास जी तुम चूरमा रोटी लेकर कहाँ जाया करती हो रोज? सासू जी बोली बालाजी के मंदिर में जाती हूँ। बहू बोली मंदिर में तो नहीं जाओ हो सासू जी, कुछ भी नहीं बोली, ना खाया जाके सो गई। सोते सोते पांच दिन हो गए। हनुमान जी सपने में आए, बोले तूने तो जवानी में दिया, मैं तुझे बुढ़ापे में देता हूँ। बुढ़िया बोली आज तो तुम दे रहे हो, रोज कौन देगा? हनुमान जी बोले मैं तुझे रोज दूंगा। बुढ़िया ने चूरमा खा लिया। बहू के घर कुछ भी नहीं रहा, सब चीज में घाटा हो गया। बहू बोली सात दिन हो गए हैं, सासू माँ को जाकर देखती हूँ, मैंने तो खाने को भी नहीं दिया। जाके देखा तो खूब मोटी हो रही है। बहू बोली सासू जी तुम्हें खाने को नहीं दिया, तुम ऐसे कैसे मोटी हो गए, तुम खाती क्या हो? सासू बोली मैंने तो हनुमान जी की मीठे मीठे चूरमे की रोटी खाई है, वही मुझे देकर जाते हैं, वही खाती हूँ। बहू सास के पैरों में पड़ गई, बोली हमसे तो गुनाह हो गया, हम तो तुम्हारी भाग का खाते हैं, हमारे घर में तो कुछ भी नहीं रहा, अब आप खुद संभालो। सास रोज चूरमा रोटी लेकर चढ़ाने जाने लग गई और हनुमान जी ने तब से उसको खूब धन दिया।
जैसे सासू को हनुमान जी ने दिया वैसे सबको दियो, जैसे बहू को दिया वैसा किसी को मत दियो। बोलो हनुमान बाबा की जय। बुधवार की कहानी। बुधवार के दिन एक साहूकार का लड़का बहू लेने जा रहा था। माँ ने बहुत मना किया लेकिन नहीं माना। ससुराल में पहुंचा, बोला मैं तो आज ही लेके जाऊंगा। उसकी सास बोली मैं तो बुधवार को नहीं भेजूंगी। माना नहीं, बुध को विदा करा के ले आया। रास्ते में बहू को प्यास लगी, मैं तो पानी पीऊंगी। वो पानी लेने चला गया। बुधवार उसका रूप बनाकर पानी लेकर आया। बहू ने पी लिया। बुध पास में बैठ गया। वो आया पानी लेके, बोला तू कौन है, ये तो मेरी बहू है। बुध बोला मेरी बहू है। बहू बोली मेरा पति तो ये है। वो पंचायत में गए। वहाँ उनकी सारी बातें सुनकर पंच बोला तुम्हारा पति कौन है? बुध का उसने हाथ पकड़कर कहा ये मेरा पति है। उसका पति रोने लगा। फिर पंच ने करवा मंगवाया और कहा जो मच्छर बन के करवे के मुंह से निकल जाएगा उसकी बहू होगी। बुध मच्छर बन के करवे में घुस गया, करवा बंद कर दिया। पंच बोला तुमने बुद्ध को नहीं माना इसलिए बुद्ध ने यह सब नाटक दिखाया। उसने सारे में ढिंडोरा पिटवा दिया। बुधवार को बहन के भाई और सासरे में जवाई कोई भी ना जाए। जैसे बुद्ध ने उसे नाटक दिखाया किसी को ना दिखावे। कहते सुनते हुंकारा भरते को। बृहस्पतिवार की कहानी। दो भाई बहन थे। बहन बृहस्पतिवार के व्रत करती थी। बृहस्पति महाराज आते, चार लड्डू चांदी का कटोरा दे के चले जाते। लड्डू खा लेती, कटोरा कोठरी में धर देती। एक दिन भाभी ने कोठरी खोल के देखा जगमग हो रही है। उसने पड़ोसन से कही मेरी ननद कहाँ से लाई है पता नहीं, मुझे तो कोठरी में तो खूब जगमगाहट होती है। बोली अपने आदमी से कह दे, आदमी तो सुनता ही नहीं है मेरी। बोली दाल का चमचा भात में और भात का चमचा दाल में दे दियो। दूसरे दिन दाल का चमचा तो उसने भात में दे दिया और भात का चमचा दाल में दे दिया। बोला पागल हो रही है क्या? भाभी बोली पागल मैं नहीं हो रही, तेरी बहन हो रही है, पता नहीं कहाँ से लाती है चांदी का कटोरा और खूब जगमगाहट हो रही है, इसे घर से निकाल दे। तब भाई अपनी बहन को बोला चल जीजी मामा के चलते हैं। अब बहन तो जानती थी ये कौन से मामा के घर ले जा रहा है। बहन ने बोला भाई केले का पेड़ जहाँ पर भी होगा और मंदिर होगा मुझे तो वहाँ उतार दियो। बोला ठीक है। जंगल में जाके देखे तो केले का पेड़ लगा हुआ है और मंदिर भी वहीं है। उसने अपनी बहन को वहीं उतार दिया। बृहस्पति का दिन था, केले की पूजा करी बहन ने, कहानी कही। बृहस्पति महाराज आए, चार लड्डू एक चांदी का कटोरा दे के चले गए। वो पेड़ के पीछे छिपकर देख रहा था, उसके पैर पकड़ लिए। बहन बोली छोड़ पापी मेरे पैर, कंवारी कन्या हूँ, मेरे कलंक लगाएगा क्या? यह मैंने सत के व्रत करे हैं, इसलिए बृहस्पति भगवान मुझे चांदी का कटोरा और चार लड्डू देकर जाते थे। तब वह अपनी बहन को वापस ले गया।
दरवाजे पर खड़ी देखकर भाभी बोली, तू फिर ले आया? बोला, मेरी बहन को कुछ मत कहना, मेरी बहन तो बृहस्पति के व्रत करती है, वो ही दे के जाते हैं। बोली, देखती हूँ इसके बृहस्पति महाराज कितने आते हैं और कितने इसको लड्डू देकर जाते हैं। पूरी नगरी में उसने ढिंडोरा पीट दिया कि मेरी ननद बृहस्पतिवार के व्रत करती है, सब कोई आ जाना, क्योंकि इसे कोई चार लड्डू और चांदी का कटोरा देकर जाता है। अब वो एक टांग से खड़ी होकर बोली, हे बृहस्पति महाराज, अब मेरी लाज रखना। तीन बार बृहस्पति महाराज आए, सबको चार चार लड्डू चांदी का कटोरा देकर चले गए। जैसे बृहस्पति महाराज ने उस लड़की का सत रखा, उसकी लाज रखी, वैसे हमारी भी रखना। बोलो बृहस्पति महाराज की जय, विष्णु भगवान की जय। शुक्रवार की कहानी। एक सास बहू थी, बेटा काम धंधा किया करता, महीने दो महीने में आया करता। सास शुक्रवार की मूर्ति सिंहासन पर बिठाकर पूजा करती थी। एक दिन सास बोली, मैं तीर्थ करने जाती हूँ, तुम मेरे शुक्रवार की पूजा कर देना। सास चली गई। बहू ने नहा धोकर काम धंधा करके खा पी लिया। शुक्र महाराज को गुस्सा आ गया, तरह तरह की विपत्तियां आ गई, बच्चे बहुत बीमार हो गए, लड़के का काम छूट गया, बीमारी में सारा पैसा खत्म हो गया। घर में झाड़ पोंछ कर शुक्र महाराज की मूर्ति को कूड़े में डालाई। लड़का भी बीमार हो गया। सास तीर्थ करके आई तो घर को ऐसा देखकर बहुत दुखी हुई। रात को सपने में शुक्र महाराज ने कहा, तेरी बहू ने मेरी पूजा नहीं करी है, इसलिए इसका सारा धन मैंने नष्ट कर दिया है। सुबह उठकर देखे तो शुक्र महाराज की मूर्ति नहीं है। बहू से बोली, शुक्र जी की मूर्ति कहाँ है? बहू बोली, मुझे नहीं पता। सास घर बुहार कर कूड़ा फेंकने गई तो वहाँ शुक्रदेव की मूर्ति पड़ी मिली। वहाँ से उठाकर नहलाकर बड़े प्रेम से पूजा की, आरती की, विनती की। सास बहू दोनों शुक्रवार के व्रत करने लगी। लड़के का काम लग गया, बीमारी ठीक हो गई। बेटा बोला, हमारी बुद्धि खराब हो गई थी, कूड़े में शुक्रवार की मूर्ति फेंक आई। सास बोली, हे शुक्र महाराज, जैसे बेटा बहू से रूठे ऐसे किसी से ना रूठना। सास ने आई सबको आए और बहू को आए किसी को ना आए। बोलो शुक्रदेव भगवान की जय। शनिवार की कहानी। एक ब्राह्मण था, पाठ करने जा रहा था। रास्ते में शनिचर महाराज मिले। ब्राह्मण बोला, कहाँ जा रहे हो? शनिचर महाराज बोले, राजा के लगने जा रहा हूँ। ब्राह्मण बोला, राजा को लगोगे तो सारी प्रजा दुखी हो जाएगी, मेरे लग जाओ। शनिदेव भगवान बोले, सात साल की ना ओटी जाए, पाँच साल की ना ओटी जाए, ढाई साल की ना ओटी जाए, सवा साल की ना ओटी जाए, सवा पहर की ओट ले। तो उसने सवा पहर की ओट ली। नदी के किनारे जाकर बैठ गया। आसन बिछा के पाठ करने लगा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, पांच बार कहकर माला फेरने लगा। नदी में दो मतीरे बह जा रहे थे, उसने निकाल के अपने घुटने के नीचे रख लिए।
राजा के लड़के के सर बन गए। राजा के लड़के के सर काट के घुटने के नीचे रखे हैं। अपनी बीवी से उसने बोला, ब्राह्मणी किसी से कहियो मत, मुझे शनिदेव लगे हुए हैं, इसलिए ये दशा हमें सता रही है। ब्राह्मणी ने एक से कही, दूसरे से कही, दूसरे ने तीसरे से कही, सारी नगरी में बात फैल गई। ब्राह्मण को सूली पे चढ़ा दिया। सोने की घड़वाई वो भी टूट गई, चांदी की घड़वाई वो भी टूट गई, तांबे की घड़वाई वो भी टूट गई, लोहे की घड़वाई और वो भी टूट गई। जो घड़वाए वही टूट जाए। इतनी देर में सवा पहर पूरा हो गया। राजा के लड़के खेलते खेलते हंसते हंसते आ गए। रानी बोली, महाराज ब्राह्मण सूली पे चढ़ा दिया तुमने, तुम्हारे बेटे तो हंसते खेलते सामने से आ रहे हैं, अब ऐसे हमारा पाप कैसे उतरेगा? राजा बोला, जाके देखो ब्राह्मण पाठ करने लग रहा है। ब्राह्मण क्या ज्ञान विज्ञान जाने था? बोला, मैं तो कुछ भी नहीं जाने था, मैं तो पाठ करने जा रहा था। रास्ते में शनिदेव महाराज मुझे मिले। उन्होंने कहा, मैं राजा के लगने जा रहा हूँ। मैंने बोला, राजा को लगोगे पूरी प्रजा दुख पाएगी, मुझे लग जाओ, इसलिए वह मुझे लग गए। तब शनिदेव ने मुझसे कहा, सात साल की ओट ले, पाँच साल की ओट ले, ढाई साल की ओट ले, सवा साल की ओट ले या सवा पहर की ओट ले। मैंने सवा पहर की ओट ली। सवा पहर में ऐसे रंग दिखा दिए। एक ब्राह्मण बोला, दशा तो उतर जाएगी, राजा तो सोना चांदी का दान कर देगा, लोहे तांबे का दान कर देगा, पीतल का दान कर देगा, लेकिन हम गरीब कैसे दान करेंगे? तब ब्राह्मण ने कहा, गरीब तेल की पल्ली गुड़ की ढली लेकर एक डकोत को सात शनिवार दे दे और पीपल के नीचे जाकर वह तेल और गुड़ की डली चढ़ा दे। कह दे, शनिदेव मोटा कभी ना आए टोटा, शनिदेव मोटा कभी ना आए टोटा, शनिदेव मोटा कभी ना आए टोटा, शनिवार की घड़ी घड़ी ले सत्तर बला टले, सात बार कह दे और सात बार ही वह उसकी बला टल जाएगी। बोलो शनिदेव महाराज की जय। यदि मित्रों आपको यह ज्ञानवर्धक वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे इसी तरह की एक और ज्ञानवर्धक सनातन धर्म, हिंदू धर्म से जुड़ी हुई कथाओं के साथ या अन्य वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे मित्रों।